अगर आपके भी Facebook के उपर में एक Error आ रहा है जब भी यूजर आइडी क्रियेट करते हैं, जैसे कि मैं आपको दिखार हूँ, यहां पे मैं यूजर आइडी यहां पे ट्रियेट कर रहा हूँ, और जैसे मैं यहां पर करता हूँ, जैसे मैं Create User पे क्लिक करता हूँ, तो यहां कभी इस तरह का error है तो उसको किस तरह से solve करना है मैं आपको बताता हूँ तो इसके कुछ चार reason है पहला चीज जो है यह आपको तब देखने को मिलेगा अगर आपके पास जो profile है वो नहीं है तो आपके पास में हो आपके पास में eligibility जो है वो नहीं आ रही है अगर आपको user id create करना तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा तो इसके लिए आपके पास में एक प्रवानी प्रफाइल भी होना जरूरी है तो उसके लिए आपको सबसे पहले तो इसमें से access देना पड़ेगा तो access देने के लिए जो है आप यहाएंगे यहां पर setting पे setting पे जाने के बाद you can see यहाँ पे आपके वास में एक option होता which is called page roll page roll पे click करेंगे यहाँ पर आपको जो है उस person को rights देने हैं जिससे आप इसको access कर सकते हैं तो मैं मेरी ही profile जो है उसको यहाँ पे search कर लेता हूँ say for example manjit singh और I think यह रही मेरी profile इसको मैंने select कर लिया अब य जैसे मैं add पे click करता हूँ तो यह मुझे user id password मांगी हो तो मैं password यहाँ पे जो मेरी profile का है वो मैं enter कर देता हूँ उसको submit कर देता हूँ तो now you can see यहाँ पर जो है मेरे पास में add हो चुका है अब हमें क्या करना है अब हमें उस particular profile के अंदर login करना है तो जिस पे जो है हमने जिसको access दिया है तो मैं यहाँ पे login कर लेता हूँ तो let me see how to login मुझे उस profile का जो password डालना है तो password मैं यहाँ पे डालके login कर लेता हूँ ओके यहाँ पे password गलत हो गया तो एक बार चेक कर लेते हैं password काफी समय से use check नहीं किया था तो हो सकता है might be गलत password हो but you can see यहाँ पे मैंने सही password डाल दिया है और अभी जो है मैं इसके अंदर login हो चुका हूँ अब मुझे यहाँ पे जो है मेरे पास में notification पे जाना है तो notification के अंदर you can see यहाँ पे invitation you to become admin of tgm academy इंडिया का जो page है उसके लिए मेरे पास यहाँ पे आ रहा है और यहाँ से आके मुझे इसको accept करना है तो जैसे ही मैं यहाँ पे accept करता हूँ तो यानि कि मैंने जो invitation है वो accept कर लिया now view page पे click करते हैं तो view page पे click करेंगे morning and you can see हम वापस उसी page पे आगे जहाँ पे अभी हम स्टार्ट किया था अब में यहाँ पे create user name पे click करता हूँ और वापस जो है यहाँ पे इसको create करता हूँ जो मैं वहाँ पे create कर रहा था तो tick आ गया अब मैं यहाँ पे create username name पे click करता हूँ, so now you can see it is saying you are all set, यानि कि मेरा user idea वो create हो चुका है I hope कि आपको जो है वीडियो में जो भी आपका problem है वो solve हुआगा, अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आपको क्या करना है, सीधा जाकि मेरे YouTube channel को जो है like कर देना है, so that और सब्सक्राइब कर दिना अगर नहीं हो चाहिए, फिर विलता हूँ एक और amazing वीडियो को साथ, till then stay safe, goodbye